हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आइए साथियों, आज के क्लास में जो आपका भाई आपका दोस्त आपको बताने वाला है प्रश्नावली 1.2। बता दें कि ये नए बैच के स्टूडेंट जो हैं वो भी इस क्लास को देख सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं नए ट्रिक के अनुसार, और जो पुराने हैं वो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें कहा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। निम्नलिखित संख्या में आपके बुक में ncert के मैथ में पहला क्वेश्चन है आपको 140, इसको आपको prime factorization के रूप में लाना है। तो आपको इसको कैसे बनाना है, तो चलिए हम लोग सिंपल सी स्थिति से इसको हल करते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हल लिखना है। बनाने का तरीका समझिए, दो में दो नंबर आपको मिलेगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड जो कि आपको चौथी पांचवा या छठी क्लास में आपको पढ़ने को मौका मिला होगा, तो आपको 140 यहाँ पे लिखना है। और इसमें आपको देखना है जब लास्ट में यहाँ पर जीरो आएगा या 2 4 6 8, यानी जो भी सम संख्या रहेगा लास्ट वाले पे, तो उसमें दो से आपका पूरी तरह से उसमें भाग लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको दो से करता है, दो से डिवाइड करेंगे इसको तो आपको यहाँ पे 70 आएगा, क्योंकि सात दूना चौदह अर्थात 70। फिर हम लोग जीरो आया, फिर हम लोग इसको दो से करेंगे तो आपको यहाँ पे 35 आ जाएगा। अब आप देख रहे हैं लास्ट में 5 आ गया है, तो ये पूर्णतः है कि ये अब 5 से लगेगा इसमें, तो 5 से पूरी तरह कट जाएगा, तो अर्थात होगा सात पचे पैंतीस। अब आपको 7 से ही लगाना होगा एक। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है कि 140 का अभाज्य गुणनखंड, ध्यान से समझिएगा तो आपको एक नंबर भी बोर्ड एग्जाम में नहीं कटेगा। अभाज्य गुणनखंड आपको कितना हो जाएगा जित इस सबको आपको लिखना है। जितना बार दो आया है, दो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि एक और दो, यानी दो बार आया है तो दो के पावर दो गुने पाँच एक बार, तो पाँच को एक बार लिखना है, सात एक बार तो सात को एक बार, और यहाँ पे आपका जो है कंप्लीट जो है ये बन चुका है। और इससे आपको आसानी से दो नंबर मिल जाएगा, कहीं से एक नंबर भी आपको कट नहीं पाएगा। चलिए दूसरा सवाल आपका यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए इसका दूसरा सवाल है जो वो होमवर्क आपको यहाँ पर मिल गया है। इसका एक जो भारी सवाल यहाँ पर थोड़ा है, यहाँ पे थोड़ा लगता है कि ये आ, मतलब काफ़ी प्रॉब्लम दे सकता है, तो उसको हम बताते हैं। तो 38 यहाँ पे 25 है, वैसे आपको 156 है दूसरा सवाल, उसको आप बना सकते हो, है ना। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, फिर से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर इसको prime factorization में इसको लाना है, तो अड़तीस पच्चीस इसको आपको क्या करना है, ऐसे तोड़ना है। लास्ट में देख रहे हैं यहाँ पे 5 है, तो इसमें आपको निश्चित रूप से 5 से लगाना होगा, लेकिन देखना है आपको इस सबको जोड़ करके यदि 3 से कटने वाला संख्या आता है तो 3 से लगाना है। तो आप इसमें 3 से लगाए, 5 2 7 8 7 15 3 18, 18 में 3 से भाग लग जाएगा, इसलिए हम लोग 3 से इसको काट लगाएंगे। तो 3 एक कम 3 करेंगे, 3 दूना 6, 2 बचेगा यहाँ पे 22, सतिया 21, फिर यहाँ पे देंगे पाँच तिया पंद्रह, बारह सौ पचहत्तर आपका। फिर हम लोग यहाँ पे 3 से लगाएंगे, पाँच सात पाँच बारह, दो चौदह एक पंद्रह, फिर 3 से आपका लगेगा चार तिया बारह, तीन दूना छः, पाँच चार पाँच देंगे तो पाँच तिया पंद्रह, चार सौ पच्चीस आएगा। अब आप लोग को देखें पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ये इसमें जो है 3 से नहीं लगता है।
ध्यान रखिएगा, तीन से लगने के लिए पाँच दो सात चार ग्यारह, ग्यारह हुआ तो ग्यारह तीन से कटना चाहिए, नहीं करता इसलिए तीन से नहीं, पाँच से लगाएंगे हम लोग तो आठ पाँच छः चालीस होगा, दो देंगे पच्चीस, तो यहाँ पे होगा पाँच पच्चीस पचासी। फिर हम लोग पाँच से लगाएंगे यहाँ पे तो सत्रह पाँच पचासी होगा, अर्थात यहाँ पे ये हो गया। अब आपको क्या लिखना है यहाँ पे, सिंपल सी बात, आपको prime factorization यहाँ पर लिखना है, फैक्टराइजेशन ऑफ वन यहाँ पे है अड़तीस पच्चीस। इसका आपको कितना आया है तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, तो इसको आपको यहाँ पर तीन आया है दो बार, तो तीन आपको दो बार लिखना है, पाँच आया है दो बार, पाँच के पावर दो लिखना है, और गुने आपको करना है सत्रह। ये आपका एकदम तरह से बन चुका है, दो नंबर आपको इसमें आसानी से मिल जाएगा। इसी प्रकार आपका एक और सवाल है यहाँ पे जो काफ़ी यहाँ पे लग रहा है कि हार्ड है, जिस जो क्वेश्चन है चौहत्तर उनतीस, इनको आपको याद रख लेना है। यहाँ पे हल करेंगे हम लोग चौहत्तर उनतीस देंगे, ध्यान से समझिएगा थोड़ा, इसे यहाँ पे आपको दिख भी नहीं रहा होगा साफ साफ, तो आप लोग थोड़ा क्वालिटी किसको बढ़ा भी सकते हो। तो देखिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें देखिए कि ये आपको किसी संख्या नहीं, ये कटेगा किसी भी अभाज्य संख्या से, तो हम लोग पहले सत्रह से लगाएंगे। अब सत्रह से लगाएंगे तो सत्रह चौका अड़सठ होता है यहाँ पे आपको, और यहाँ पे सत्रह चौका अड़सठ होता है, और फिर से हम लोग यहाँ पे काटेंगे इसको तो कितना बार में कटेगा, तो यहाँ पे सत्रह से हम सत्रह चौका अड़सठ, यहाँ पर छः बचेगा, हम लोग यहाँ बासठ होगा, सत्तर या इक्यावन होगा, यहाँ पे बच जाएगा आपका, यहाँ पर देंगे तो एक सौ उन्नीस होगा, सत्रह सत्ते उन्नीस से सात बार यानी चार सौ सैंतीस। अब हम लोग इसमें लगाएंगे आपको उन्नीस से, तो उन्नीस दूना अड़तीस होता है, बच जाएगा पाँच, पाँच देंगे संतावन, उन्नीस या संतावन अर्थात तेईस। अब हम लोग इसमें तेईस से लगाएंगे तो तेईस से कम तेईस, तो इसको आपको याद रखना है सिंपली यहाँ पे चौहत्तर उनतीस का हो जाएगा सत्रह गुने उन्नीस गुने तेईस। देखिए ध्यान से समझ लीजिएगा तो इसको आप समझ चुके हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम बढ़ते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन की ओर। तो साथियों आपका दूसरा नंबर सवाल यहाँ पे कहा जा रहा है कि एचसीएफ और lcm ज्ञात कीजिए और जांच करें कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एचसीएफ गुने lcm होता है। तो हम यहाँ पे आपको सबसे पहले समझाना चाहेंगे कि एचसीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है और एच lcm का फुल फॉर्म क्या होता है। हमने पिछले क्लास में भी आपको बता चुके हैं कि एचसीएफ का full form highest common factor अर्थात मौसा होता है, महत्तम समापवर्तक होता है, जबकि lcm का मतलब होता है लौसा लघुत्तम समापवर्तक। यानी कोई भी संख्या अगर दिया हुआ है, मान लीजिए छः और दस है, तो इस दोनों संख्या का देखेंगे कि ऐसा कौन संख्या है जो छोटा से छोटा जो दोनों संख्या से कट जाएगा, तो वही इसका हो जाता है lcm. इसमें अगर आप नहीं समझे हैं तो अभी हम आगे बढ़ेंगे और वहां पे आपको समझना है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है छब्बीस और इक्यानवे। देखिए अब इसका lcm और एचसीएफ दोनों निकालना है अभाज्य गुणनखंड विधि से, यानी prime factorization से, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले हम लोग हल करेंगे और छब्बीस को हम लोग यहाँ पे तोड़ेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोग छब्बीस को क्या करेंगे, इसको हम लोग दो गुने तेरह कर सकते हैं। नहीं होगा तो आप लोग ऐसे करके इसको देख सकते हो। यहाँ पर छब्बीस को हम लोग क्या करेंगे, दो से करेंगे तो तेरह दूना छब्बीस होगा। अब हम तेरह से ही इसमें लगा सकते हैं, हो गया ना। अब आपको यहाँ पर लिख दिए। फिर इसी प्रकार आपको इक्यानवे के जो है तोड़ना है तो इसमें सात से लगेगा। अब तेरह सात इक्यानवे होता है, अर्थात इसमें तेरह से लगाएंगे एक होगा। तो आपको छब्बीस का लगा लिख दिया, अब इक्यानवे का आपको लिखना है, तो इसका भी हम लोग लिख देंगे सात गुने तेरह। आप ध्यान रखना है जो इसमें जोड़ा लिख लग गया यहाँ पर देखिए मिल गया, तो आपको एच सी एफ बराबर आपको हो गया तेरह। जबकि एल सी एम ध्यान से सीखिएगा, तो जो जोड़ा लगा है उसको हम लोग एक बार लिखेंगे, बाकी शेष जो बचेगा उसको हम लोग लिख देंगे और आपको यहाँ पे गुना कर देंगे तो आपको यहाँ पर आंसर निकल के आ जाएगा। लगभग यहाँ पे निकल के आएगा एक सौ बिरासी का, तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस सते, हाँ यहाँ पर एक सौ आपको बिरासी निकल के आएगा, जो कि आपका आंसर हो चुका है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप यहाँ पे बना सकते हो। अब आपको जांच करने की बात है, ध्यान से देखिए। तो जांच के लिए देखिए एक सवाल सीख लीजिए, आप सारे सवाल को बना सकते हैं आसानी से। जांच के लिए आपको क्या करना है, ये हो गया पहली संख्या, बी हो गया दूसरी संख्या, बराबर आपको करना है एच सी एफ गुने एल सी एम। ये जो देखिए आपका एल सी एम जो ये निकला है एक सौ बिरासी, ऐसा संख्या है जो छब्बीस से भी कटेगा और इक्यानवे से भी कट जाएगा। सबसे छोटा है ये दोनों से कटने वाला, इससे नीचे कोई संख्या नहीं है जो छब्बीस से पूरा तरह से कटेगा और इक्यानवे से, ठीक है ना। यानी ये हो दोनों से कटने वाला बात जो है यही है, ठीक है ना। अब अगला सवाल आपको एच सी एफ यहाँ पे जांच करेंगे तो पहला संख्या आपको है छब्बीस, दूसरा संख्या है आपको इक्यानवे, गुना कर देंगे। एच सी एफ आपका निकला है तेरह, एल सी एम आपको एक सौ बिरासी है, गुना कर देंगे तो आपका यहाँ पर निकल के क्या आएगा, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तो आपको इधर निकल के आएगा आपका तेईस छियासठ, इधर भी आपको गुना करेंगे तो इसका भी निकल के आएगा तेईस छियासठ, अर्थात ये आपका सही हो चुका है, बिल्कुल दोनों तरफ सही है आपका, बिल्कुल ये सही है। चलिए कुछ होमवर्क आपके यहाँ पर है, आप इसे बना सकते हैं और नेक्स्ट क्लास के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताएं, नेक्स्ट क्लास आपको अगले विडियो में मिलेगा। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, टेक केयर।